नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Helpline YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आप लोग भी एक sarkari naukri लेना चाहते हैं, आपका भी सपना एक sarkari naukri लेने का है, तो प्यारे भाई और बहनों, आप सभी लोगों के लिए इस वीडियो में बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर मैं आपके सामने हाजिर हो चुका हूं। दोस्तों, ऐसी आपने बहुत सारी ऐसी भर्तियां देखी होगी जिसमें आप सभी लोग हैं जो अपना आवेदन करके ट्राई करते हैं कि इस बार नौकरी मिल जाए, इस बार नौकरी मिल जाए। लेकिन मैं आज आपको एक ऐसी बम्पर भर्ती के बारे में बताऊंगा जिसमें आपकी न तो कोई परीक्षा होगी, न ही कोई आपका इंटरव्यू होगा। आप इस भर्ती के तहत सीधा अपना जो आवेदन पत्र भर के sarkari naukri ले सकते हैं। जिस भर्ती का नाम है पशुपालन भर्ती 2023 और ये 2024 की भी बड़ी भर्ती होने वाली है, क्योंकि जो इसके फॉर्म है वो 2023 में शुरू होकर 2024 के जनवरी में एंडिंग के अंदर आपके जो आवेदन पत्र है वो समाप्त होंगे। तो इसीलिए ये भर्ती भी आपके लिए इतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी आप लोगों के लिए दूसरी भर्ती है, क्योंकि उससे भी ज़्यादा ये महत्वपूर्ण इसलिए हो जाती है क्योंकि इसमें आपकी कोई भी परीक्षा या फिर कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। ये भर्ती दोस्तों आप लोग चाहे 8वीं पास है, 5वीं पास है, 10वीं पास है, 12वीं पास है या फिर आप ग्रेजुएट पास है और आपका भी सपना एक sarkari naukri लेने का है, तो ये भर्ती आपका सपना है वो बिल्कुल साकार करने वाली है, क्योंकि इस भर्ती में आप अपने ही पंचायत के अंदर नौकरी ले सकते हैं। आपको दूर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने ही पंचायत में नौकरी कर सकते हैं। और इसमें कौन-कौन लोग हैं जो जो अपना आवेदन पत्र भर पाएंगे उसके बारे में भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि कुछ मेरे प्यारे भाई और बहन हैं जो अपना आवेदन पत्र गलत भर देते हैं, गलत होने के कारण उनको दोबारा मौका भी नहीं मिलता है। इस वजह से ये फॉर्म सही से आपको भरना होगा। और मैं आपको बता दूँ, इसमें आपकी एज क्राइटेरिया है वो यहाँ पर आपका एज क्राइटेरिया है वो 18 वर्ष से अधिक होना चाहिए। अगर आपकी आयु सीमा 18 वर्ष से कम है तो आप बिल्कुल, बिल्कुल भी आवेदन मत कीजिएगा, क्योंकि अपने टाइम ख-, ख़राब करने से कोई मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि आपका एज कम है तो सीधा आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपकी एज ज़्यादा है तो भी यही समस्या आएगी कि अगर आपकी एज 35 वर्ष से ज़्यादा है तो आपका फॉर्म सीधा रिजेक्ट हो जाएगा। जैसे ही अपने आधार कार्ड नंबर जो एंटर करेंगे या फिर जो भी आप एंटर करेंगे तो आवेदन करने के लिए, तो आपका सीधा फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं और मैं आपको पूरी एक एक प्रोसेस समझा देता हूँ, जिससे कि आपको आवेदन करने में भी आसानी हो और आपको एक sarkari naukri मिले वो भी आपको आसानी से मिल जाए। तो चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर मैं आपको पूरी जानकारी समझा देता हूं।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर पशुपालन भर्ती और डेयरी की विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर, यानी कि पशुपालन और डेयरी विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इसमें मैं आपको पूरी जानकारी है जो स्टेप बाय स्टेप करके समझाऊंगा। मैं आपको बता दूं यहाँ पर आप है जो यहाँ पर अपना जो आवेदन पत्र है वो किस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। पद का नाम है, पहला पद है गडरिया पद है, जलधारी पद है और सफाई कर्ता पद है, जिसमें 8वीं पास 10वीं पास अनपढ़ भी है तो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर ऑल इंडिया जॉब है, यानी कि आप, आप भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं तो यहाँ पर आप है जो अपना आवेदन पत्र आसानी से भर सकते हैं। मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो नोट में क्या लिखा है, नोट पढ़ना बहुत ही जरूरी है और ये नोट को समझना भी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कुछ बार ऐसे ऐसे नोट्स लिखे होते हैं जिसको आप समझ नहीं पाते हैं, वो वहीं पर आप है जो अपनी बड़ी गलती कर बैठते हैं और आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर पशुपालन विभाग भर्ती में 2023 के लिए सभी महिला और को विशेष प्रकार का छूट का प्रावधान रखा गया है। यानी कि अगर आप महिला है तो आपको विशेष प्रकार की छूट मिलेगी, जो आप इसमें आवेदन जरूर कर दीजिएगा। फॉरेस्ट यानी कि रिक्वायरमेंट 2023 के तहत पशुपालन विभाग भर्ती में अट्ठासी हजार पदों के लिए रोजगार समाचार पत्रों में भी प्रकाशित किया जा चुका है। उम्मीदवारों से निवेदन है कि यहाँ पर अगर आप पशुपालन भर्ती विभाग की निर्धारित योग्यता को पूरा करते हैं तो अंतिम तिथि से पहले पहले जरूर आवेदन कर लें। यानी कि दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना जो आवेदन पत्र है वो जल्दी से अपना आवेदन पत्र भर लेना है, क्योंकि इसकी अंतिम तिथि का आपको वेट नहीं करना है। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, वेबसाइट are below पर यहाँ पर देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर परीक्षण विभाग केंद्र के पशुपालन केंद्र विभाग पशुपालन निगम लिमिटेड आवश्यक सूचना है जो मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट जानकारी है वो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन मैं आपको बता दूं, पोस्ट विवरण की मैं बात कर लेता हूं तो पोस्ट विवरण में यहाँ पर गडरिया की पोस्ट है, जलधारी की पोस्ट है, सफाईकर्ता की पोस्ट है, जिसमें यहाँ पर तीस तीस हज़ार बयालीस हज़ार पद रखे गए हैं, जो यहाँ पर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छे पद पर यह भर्ती है जो निकली है। इसमें शैक्षणिक योग्यता की बात करूँ तो दोस्तों शैक्षणिक योग्यता में आपको क्या देखने को मिलेगा, तो आपको मैं बता दूं यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता में आप कितने पढ़े लिखे होने चाहिए वो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो आपको मैं एक एक करके सारी जानकारी, इंपॉर्टेंट जानकारी है वो आपको यहाँ पर लिख लेनी है। तो सबसे पहले पद के लिए मैं आपको बता दूं, गडरिया पद के लिए आप दसवीं पास, बारहवीं पास है या फिर आप आठवीं पास है भी तो भी चलेगा। तो यहाँ पर जलधारी पद के लिए बारहवीं पास होना बहुत ही जरूरी है। और यहाँ पर सफाई कर्ता पद के लिए अब अगर आप अनपढ़ है, पाँचवीं पास भी है और या फिर आप आठवीं पास भी है तो यहाँ पर आप जो अपना आवेदन पत्र भर सकते हैं। How can apply की मैं बात करूं तो how can apply में आप all India candidate male and female दोनों आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पर दसवीं पास, बारहवीं पास, पाँचवीं पास भी आवेदन कर सकते हैं। अब बात आती है यहाँ पर आयु सीमा की, तो आयु सीमा में यहाँ पर गडरिया के लिए अठारह से पैंतीस वर्ष तक और यहाँ पर जलधारी के लिए अठारह से चालीस वर्ष तक आपकी आयु सीमा रखी गई है। वहीं पर सफाईकर्ता के पद की मैं बात करूँ तो सफाईकर्ता पद में यहाँ पर आपकी जो आयु सीमा है वो अठारह से पैंतीस वर्ष के बीच में रखी गई है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको विशेष प्रकार की छूट का प्रावधान मिलेगा, जिसमें अगर आप ओबीसी से हैं या फिर आप एसटी से हैं या फिर एससी से हैं तो यहाँ पर आपको ध्यान में रख ये रखना है कि आप अगर आप 35 वर्ष के हैं तो आप 40 वर्ष तक का यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, केवल एसटी और एससी वर्ग से। ओबीसी से जनरल से है तो यहाँ पर आप, आप आपकी जो आयु सीमा है वो 35 वर्ष तक की रहने वाली है। जिसमें आपकी वेतन की मैं बात करूँ तो आपको सैलरी कितनी मिलेगी, तो सैलरी की बात करूँ तो सैलरी यहाँ पर आप गडरिया पद के लिए बाईस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, जलधारी पद के लिए अड़तीस हज़ार रुपये।
सैलरी मिलेगी। वहीं पर सफाई कर्ता पद के लिए मैं बात करूं तो सफाई कर्ता पद के लिए यहाँ पर जो पंद्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। अब दोस्तों आती है आपकी आवेदन शुल्क की, मैं बात कर लेता हूं तो आवेदन शुल्क में दोस्तों यहाँ पर जनरल के लिए सात सौ रुपये फीस देनी होगी। वहीं पर ओबीसी, एसटी या फिर एससी के लिए फीमेल वर्ग के लिए साढ़े चार सौ रुपये यानी कि चार सौ पचास रुपये शुल्क है जो आपको देनी पड़ेगी। यह ज़्यादा शुल्क नहीं है, आप आसानी से यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर आवेदन पत्र भरना कैसे है, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आपका नाम लिख देना है, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म डेट, मोबाइल नंबर, स्थायी पता और व्हाट्सएप नंबर है तो व्हाट्सएप नंबर भी लिख दीजिएगा, मेल आईडी लिख देनी है। अब यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। अब शैक्षणिक योग्यता में अगर आप दसवीं पास है, बारहवीं पास है, स्नातक है और यहाँ पर पीएचडी कर रखी है, यहाँ पर नेट कर रखी है, तो यहाँ पर आपको जो यहाँ पर आपने उत्तीर्ण कौन से वर्ष में किया है वो इस सारणी में लिख देनी है और यहाँ पर कुल प्राप्तांक में से कितने प्रतिशत बने ये यहाँ पर आपको इस सारणी में भर देने हैं। उसके बाद में क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने हस्ताक्षर कर देने हैं। हस्ताक्षर करने के बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे ही आप हस्ताक्षर करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो आप हस्ताक्षर करते हैं वो हस्ताक्षर सेम होना चाहिए और ये जो आपका पासपोर्ट साइज फोटो है वो आपका यहाँ पर नया होना चाहिए। एक दो साल पुराना चलेगा लेकिन उससे ज़्यादा पुराना ये फोटो नहीं चलेगा। अब बात कर लेते हैं आपकी आपकी कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो सबसे पहले डॉक्यूमेंट आपका यह नोट कर लीजिएगा, पासपोर्ट साइज फोटो, उसके साथ में आधार कार्ड की फोटोकॉपी और दूसरे अगर आप पाँचवीं पास है, आठवीं पास है, दसवीं पास है तो उस कक्षा की जो उत्तीर्ण यानी कि जो मार्कशीट है उसकी फोटोकॉपी भी होना बहुत ही जरूरी है। तो ये फोटोकॉपी आपको यहाँ पर ई मित्र पर जाकर यहाँ पर किसी भी कंप्यूटर के, अगर आपके पास में कंप्यूटर है तो कंप्यूटर यहाँ पर मोबाइल से आप आवेदन करते हैं तो यहाँ पर आपको फॉर्म है जो डाउनलोड करके भर के फिर आपको यहाँ पर स्कैन करके व्हाट्सएप पर यहाँ पर जो यहाँ पर आपकी जो कंप्यूटर स्कैनर से ऐप स्कैन करके फिर आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि आप सभी राज्यों के से यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों अगर आपकी आयु सीमा अठारह वर्ष से अधिक है तो आप आवेदन कीजिएगा, अन्यथा आवेदन करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर आपका आवेदन पत्र है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट सूचना है, आवश्यक सूचना क्या है वो मैं आपको बता दूं। भारत सरकार की कौशल विकास नीति के अनुसार भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड द्वारा ब्लॉक स्तरीय यानी कि जो बीएलओ की तरफ से यहाँ पर पशुपालन कौशल कौशल परीक्षण केंद्र खोले जाने जाने चाहिए, जिसके अंतर्गत यहाँ पर आपको रोजगार को बढ़ावा देते हुए आत्मनिर्भर पशुपालन कौशल विकास शैक्षणिक जो यहाँ पर शैक्षणिक कार्यक्रम एवं निधि एवं नियमित निधि योजनाओं को संचालित किया जाएगा, जिसमें उपरोक्त सभी संचालन स्तरीय कर्मचारी युवाओं को लिए एक ऑनलाइन फॉर्म है जो आमंत्रित किया गया है, जिसमें आप है जो अपना आवेदन पत्र आपसे भर दीजिएगा और एक रोजगार को यहाँ पर किसी भी रोजगार के लिए यहाँ पर आवेदन कर दीजिएगा। आपको आवेदन करने की तिथि अभी तक जारी नहीं हुई है, यानी कि आप कल से आवेदन तो कर सकते हैं लेकिन इसकी अंतिम तिथि जारी नहीं हुई है, तो यहाँ पर आपको आवेदन जल्दी से जल्दी अपना कर देना होगा। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पर जो पद है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसके जरिए यहाँ पर आपको विशेष प्रकार का छूट का प्रावधान भी मिलेगा। और ये पदों पर ये जो आपको मैंने सूचना बताई है, इस सूचना को आपको ध्यान में रखना है। और आप अगर आप दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।